Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। मिसलेनियस current affairs के रिवीजन का ये हमारा नौवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मई महीने के मिसलेनियस current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article operation Samudra Setu 2 के बारे में है। अभी इंडियन नेवी ने हाल ही में इसे लॉन्च किया। समुद्र सेतु 1 2020 में लॉन्च किया गया था, जब कोविड नाइनटीन काफी तेजी से फैल रहा था। दुनिया भर में अपने लोग जो फंसे हुए थे उन्हें वापस लाने की जिम्मेदारी इंडियन नेवी ने ली थी और समुद्र सेतु 1 लॉन्च किया गया था। अभी समुद्र सेतु 2 लॉन्च किया गया है जब एक सेकेंड वेव इंडिया फेस कर रहा है। ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा कमी है, बहुत सारे लोग दिक्कत में हैं, समस्या में हैं in the lack of oxygen. तो क्रायोजेनिक कंटेनर्स को दूसरे देशों से इंडिया तक लाने की जिम्मेदारी समुद्र सेतु 2 के तहत इंडियन नेवी ने उठाई है। मेडिकल ऑक्सीजन को इंडिया तक पहुंचाने का काम किया जाएगा। इसके लिए कई सारे 7 नेवल शिप्स इस्तेमाल किए जाएंगे। कोलकाता, कोची, तलवार, तबार, त्रिखंड, जलश्व, ऐरावत। हालांकि डेफिनेटली ये नाम आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, यूपीएससी आपसे नाम नहीं पूछेगी। मैं वो आपसे पूछ लें कि समुद्र सेतु 2 किससे रिलेटेड है, तो आपको पता हो कि हाँ, मेडिकल ऑक्सीजन के जो भी शिपमेंट्स हैं उनको लाने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था। समुद्र सेतु 1 का मैंने आपको बता दिया, मई 2020 में लॉन्च किया गया था वंदे भारत मिशन के तहत अपने लोगों को वापस लाने के लिए आईएनएस जलस्व और आईएनएस मगर का इस्तेमाल किया गया था। कुछ और भी जो शिप्स हैं उनका इस्तेमाल अपने लोगों को वापस लाने के लिए किया गया था। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो आयुष 64 के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने भी अनाउंस किया है कि वो आयुष 64 का प्रोडक्शन इंक्रीज करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कोरोना वायरस इन्फेक्शन जो माइल्ड और मॉडरेट है उसे ट्रीट किया जा सके। ये दवा काम कर रही है। आयुष 64 एक आयुर्वेदिक दवा है जिसे सीसीआरएस ने बनाया है। फुल फॉर्म है central council of for research in Ayurvedic sciences ने। एपेक्स बॉडी है आयुर्वेदा में रिसर्च करने के लिए, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के तहत काम करती है। ओरिजिनली इस दवा को देखिए 1980 में बनाया गया था, ऐसा नहीं कि बहुत हाल फिलहाल में कोरोना वायरस के लिए बना दिया गया है। उस समय जब बनाया गया था तो इसका ऑब्जेक्टिव मलेरिया में थोड़े बहुत ट्रीटमेंट को आगे बढ़ाना था। बाद में जब कोविड नाइन्टीन का सर्ज हुआ तो इसमें थोड़ा बहुत बदलाव किया गया कि ये कोविड नाइन्टीन के सिम्टम्स को भी ट्रीट कर सके। एंटीवायरल डिसीज़ को टैकल करने में कैपेबल है, इम्यून सिस्टम को बेहतर करता है, एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टीज़ भी हैं, मतलब अगर फीवर हो तो उसे कम करता है और कोविड नाइन्टीन में फीवर काफ़ी तेज़ी से आता है। जो ड्रग है वो इसलिए असिम्प्टोमेटिक, माइल्ड और मॉडरेट कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन को ट्रीट कर सकता है। इसका इस्तेमाल जब भी किया गया है पेशेंट्स के ऊपर तो ये देखा गया है कि कई बार इसने रिकवरी में काफ़ी मदद करी है। जनरल हेल्थ में भी fatigue, anxiety, stress, appetite, general wellbeing और स्लीप ऐसी प्रॉब्लम्स में भी आयुष 64 फायदेमंद साबित हुआ है। ये पॉली हर्बल फॉर्मुलेशन से बनाया गया है, मतलब कोई एक ऐसा हर्ब नहीं है जिससे इसे बना दिया गया है, कई सारे हर्ब्स का मिक्सचर है ये। जो भी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं जो भी स्टैंडर्ड्स ऑप्ट किए जाने चाहिए Central Council for Research in Ayurvedic Sciences में, उन सभी को फॉलो किया गया है। सीसीआरएस के जो भी कंप्लायंसेस हैं उनको फॉलो करके ही इस दवा को बनाया गया है।
अगला इंपॉर्टेंट आर्टिकल है सिंको डे मायो के बारे में। ये असल में मैक्सिको में एक फेस्टिवल होता है, नेशनल फेस्टिवल है जो पाँच मई को मनाया जाता है उसके बारे में। ये फेस्टिवल इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन मैक्सिको के जो नेशनल, वहाँ के जो एक प्रेसिडेंट थे बेनिटो जुआरेज, उन्होंने फ्रांस की फौज को डिफीट किया था, हराया था। नॉर्मली मैक्सिको में पहले बहुत प्रॉब्लम्स हुआ करती थी जब इनिशियली वहाँ पे अमेरिकन्स और स्पेनिश वो दोनों पूरे रीजन पे कब्जा करना चाह रहे थे, तो कई युद्ध लड़े थे और काफ़ी कमज़ोर हो गई थी वहाँ की आर्मी। तो उन्होंने अमेरिका और स्पेनिश आर्मीज के साथ में गवर्नमेंट्स के साथ एग्रीमेंट साइन किए थे कि आप छोड़ दीजिए, आप मेक्सिको से निकल जाइए। तो इतनी जंग हुई थी वो चले गए थे, लेकिन फ्रांस फिर पहुंच गया था कि नहीं भाई हम तो कब्जा करके रहेंगे। तो इनके जो प्रेसिडेंट थे बेनिटो जुआरेज, इन्होंने एक लड़ाई लड़ी थी उनके साथ और इनकी जो आर्मी काफ़ी कम थी, ज़्यादा स्ट्रांग नहीं थी, उसने फ्रांस को बुरी तरह से हरा दिया था। तो उस दिन ये इसको एक नेशनल प्राइड डे की तरह मनाते हैं मैक्सिको में। तो उस दिन मैक्सिकन क्विजीन, म्यूजिक वगैरह वगैरह को सेलिब्रेट किया जाता है। तो बस इतना पता होना चाहिए आपको सिंसे डे मायो क्या है। सिंसे डे मायो ऐसा मत कर दीजिए कि भाई कि गोवा का कोई फेस्टिवल है, ये मैक्सिको का फेस्टिवल है, हमें इतना पता होना चाहिए। इतनी कहानी नहीं भी पता तो चल जाएगी, पर हाँ ये आइडेंटिफाई होना चाहिए सिंसो डे मायो किस लिए मनाया जाता है या कहाँ मनाया जाता है, क्योंकि बड़ा फेस्टिवल है। तो मैक्सिकन फ्रेंच वॉर के केस में ही मनाया जाता है, जिसमें फ्रेंच सिटी ने, एक फ्रेंच फोर्स ने फ्रेंच फोर्स को हराया था मैक्सिको की फौज ने, उनकी ट्रूप्स ने, और प्रेसिडेंट जुआरेज इसके लीडर थे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फेसबुक के ओवरसाइट बोर्ड के बारे में है। फेसबुक का इस्तेमाल हम में से लगभग हर व्यक्ति करता है, प्रेजेंस दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से में है, तो कुछ इंपॉर्टेंट बात है तो पता होनी चाहिए। अगर फेसबुक आपका अकाउंट ब्लॉक कर देता है तो क्या आपके पास कोई और ऑप्शन है? बिल्कुल है, फेसबुक का ओवरसाइट बोर्ड, आप वहां पे प्ली कर सकते हैं। उसके बाद अगर उन्होंने ये कह दिया कि नहीं आपका अकाउंट ओपन होना चाहिए, तो ये चीज फेसबुक के ऊपर बाइंडिंग होगी, वो इससे इनकार नहीं कर सकते। पूरा मामला यह है कि जनवरी सात को उस समय जो यूएस के प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्हें इस प्लेटफॉर्म से ब्लॉक कर दिया गया था। मामला गया ओवरसाइट बोर्ड के पास। उन्होंने ये कहा कि उस समय जो फेसबुक का डिसीजन था वो सही था, लेकिन वो किसी के अकाउंट को अनडिफाइंड पीरियड के लिए ब्लॉक नहीं कर सकते। उन्हें बताना होगा कि कितने समय के लिए आपने इसे ब्लॉक किया है। तो एक सजेशन भी उन्होंने दिया कि आप एक टाइम डिफाइन करिए और उसके बाद ओपन करिए किसी भी व्यक्ति के अकाउंट को। है क्या इंडिपेंडेंट बॉडी है ये? फेसबुक ने ही इसे बनाया है। दो हज़ार बीस में इसे फेसबुक के द्वारा बनाया गया था, स्टैब्लिश किया गया था, बट ये पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट है और इनका डिसीजन फेसबुक के ऊपर बाइंडिंग होता है। ये डिसाइड करते हैं कि कौन सा कंटेंट फेसबुक पे अलाउड होगा और कौन सा नहीं, किस अकाउंट को रिमूव किया जाएगा और किसे नहीं। कॉम्पोजिशन बीस जो फॉर्मर पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्हें इसमें शामिल किया जाता है, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, जर्नलिस्ट, इन सभी का एक पूरा ग्रुप बनता है। बोर्ड वर्क कैसे करता है? अगर किसी व्यक्ति का अकाउंट बैन किया गया है, बंद किया गया है फेसबुक के द्वारा, तो वो अपील कर सकते हैं इस बोर्ड में।
फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों की ही हम बात कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि ये हर प्ली को सुनेंगे, ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा अकाउंट इंपॉर्टेंट है, किसे सुना जाना चाहिए, और उसके बाद उसे पिक करके वो उस पर अपना डिसीजन देंगे। ठीक है, और अगर वो डिसीजन आ गया तो फिर फेसबुक को उसे फॉलो करना ही होगा, they can not deny. अब यहां पर बाइंडिंग होता है फेसबुक के ऊपर इनका डिसीजन, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब एक बात और है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस कैसे आएगी? फेसबुक ने खुद ही इनिशियल फंडिंग 130 मिलियन की कर दी है, 130 मिलियन डॉलर की, जो लगभग 5 सालों तक आराम से ये बोर्ड अपना काम कर सकता है। तो उसने फंडिंग इसलिए कर दी है ताकि इस बोर्ड के ऊपर कोई प्रेशर ना हो फेसबुक के फेवर में काम करने का। तो ये फेसबुक की खुद की कमिटमेंट भी है कि उनके पास एक सुपरविजन वाली या ओवरसाइट वाली बॉडी हो जो उन्हें सही तरीके से गाइड कर सके। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रोनिंग के बारे में है। Ministry of health and family welfare ने अभी हाल ही में एडवाइजरी जारी की है प्रोनिंग एक्सरसाइज के रिगार्डिंग। जो लोग अपने घरों पर हैं, कोविड के इन्फेक्शन को फेस कर रहे हैं, सांस की समस्या हो रही है, उनके लिए भी, इवन हॉस्पिटल्स में भी। इससे ऑक्सीजन की जो एडिशनल डिमांड है उसमें थोड़ी सी कमी आएगी, क्योंकि इस एक्सरसाइज के माध्यम से हम नेचुरली ऑक्सीजन की सप्लाई को थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, मेडिकली अप्रूव्ड पोजीशंस हैं ये, जिससे बॉडी में ऑक्सीजन लेवल बूस्ट हो जाता है, नेचुरली बूस्ट हो जाता है। देखिए, प्रोनिंग एक्सरसाइज में सबसे पहले तो पेशेंट को पेट के बल लेटना होता है, कुछ ऐसे जैसे कि इस इमेज में दिखाया गया है। ऑब्वियसली हम अपनी नाक और अंगूठे रखे तो पेट के बल नहीं लेट सकते। इसके लिए हमें कुछ पिलोज की आवश्यकता पड़ेगी। एक हम यहाँ लगा सकते हैं, एक पेट के पास और एक गर्दन के पास। इससे मदद मिल जाएगी, लेटने में आराम होगा। आधे घंटे तक हमें एक पोजीशन में रहना है, उसके बाद हमें राइट एंगल पे टर्न करके आधे घंटे तक लेटना है। देन हम 60 टू 90 डिग्री का एंगल बना के लेट सकते हैं तकिए का सहारा लेकर, और फिर हमें लेफ्ट एंगल में लेट जाना होगा। एक पोजीशन में हमें आधे घंटे से ज़्यादा नहीं लेटना है। 2 घंटे की एक पूरी साइकिल है जिसे हम कंप्लीट कर सकते हैं। अगर सांस की प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत तो फिर दिन में इस साइकिल को हम 16 घंटे तक भी ऑप्ट कर सकते हैं। डेफिनेटली इससे जो हमारा नेचुरल ऑक्सीजन लेवल है वो थोड़ा इंप्रूव हो जाएगा और थोड़ी सहूलियत हो जाएगी। डॉक्टर सही सजेस्ट करते हैं कि हमें एक साइकिल को 2 घंटे से ज़्यादा समय तक कंप्लीट नहीं करना चाहिए, मतलब एक पोजीशन में आप आधे घंटे से ज़्यादा का समय नहीं दीजिए। इससे ऑक्सीजन का वेंटिलेशन बढ़ेगा, ऑक्सीजन सप्लाई थोड़ी इनहेंस हो जाएगी। कोविड नाइन्टीन की जो पेशेंट्स हैं उनको अक्सर सांस की प्रॉब्लम हो रही है। इंडिया में ऑक्सीजन की सप्लाई में कमी आ रही है, जो मेडिकल ऑक्सीजन है हम उसकी बात कर रहे हैं, तो काफ़ी पेशेंट्स हैं जिन्हें स्ट्रगल करना पड़ रहा है। अगर माइल्ड प्रॉब्लम है तो इस एक्सरसाइज से डेफिनेटली मदद मिलेगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल प्रोजेक्ट मेडिकैप के बारे में है। आईआईटी मद्रास का सपोर्ट किया हुआ एक स्टार्टअप है, नाम है मॉडुलस हाउसिंग। उन्होंने एक बड़ी इनोवेटिव चीज बनाई है, मेडिकैप। मेडिकैप क्या है? पोर्टेबल हॉस्पिटल है। आप बड़ी आसानी से विद इन 8 आवर्स आप कहीं पे एक हॉस्पिटल बना दीजिए। एक्चुअली में इसमें 4 बॉक्सेस वो ऑलरेडी रेडी रखते हैं अलग-अलग फैसिलिटीज के साथ।
प्रोजेक्ट मेडिकैब ये एक इनिशिएटिव है आईआईटी मद्रास और office of principal scientific adviser का। इन्हीं लोगों ने मिलकर इसे बनाया है। इससे इंडिया का जो हेल्थ केयर इंफ्रा है वो बूस्ट होगा। वर्तमान में हमें हॉस्पिटल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और हॉस्पिटल्स चुटकी बजा के तो बनते नहीं हैं, लेकिन यहाँ पे चुटकी बजा के हॉस्पिटल्स बन जाएंगे, काफ़ी आसान होगा। कैसे बन जाएंगे? डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच है। इन हॉस्पिटल्स को जब हम सेटअप कर लेंगे तो पेशेंट्स को जो भी बीमारी है डिटेक्ट करना, स्क्रीन करना, आइडेंटिफाई करके आइसोलेट करना काफ़ी आसान हो जाएगा। इन हॉस्पिटल्स को कई सारी जगहों पर स्टैब्लिश किया जा सकेगा। ये फोल्डेबल है, चार जोन्स हैं, मतलब चार बॉक्स आप कह लीजिए। एक है आइसोलेशन रूम, एक है डॉक्टर का कमरा, एक है ट्विन बेड आईसीयू और एक है मेडिकल रूम। ठीक है, अब ये चार बॉक्सेस अलग-अलग होंगे। इन्हें बहुत आसानी से आठ घंटे के अंदर चार लोग असेंबल कर सकते हैं। असेंबल कर दिया, हॉस्पिटल बन गया। अब हॉस्पिटल चलाएगा कौन? बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं, वो ये बॉक्सेस खरीद लेंगे और अलग-अलग जगहों पर इन हॉस्पिटल्स, इन बॉक्सेस को सेटअप करके अपने एक विंग बना देंगे कि ये हॉस्पिटल की हमारी विंग है। तो हॉस्पिटल्स का एक डिसेंट्रलाइजेशन क्रिएट हो सकता है इस मेडिकैब के तहत। काफी बढ़िया है ना? इससे हेल्थ केयर इंफ्रा इंडिया में बूस्ट होगा। आसानी से इनको एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, तो बहुत ईजिली इन्हें सेटअप किया जा सकता है। बस अगर ये सब बढ़िया चल जाए, ये पूरा इनिशिएटिव, तो बहुत तेजी से हमें इन मेडिकैप्स को बनाना होगा, मैन्युफैक्चर करना होगा। हमारा next article Christchurch call to action के बारे में है। यूनाइटेड स्टेट्स ने अभी अनाउंस किया है कि वो इस कॉल टू एक्शन को ज्वाइन करेंगे, जो कि ऑनलाइन एक्सट्रीमिज्म को काउंटर करने के लिए बनाया गया। देखिए, इस Christchurch call to action को लॉन्च किया गया था ऑनलाइन एक्सट्रीमिज्म को रोकने के लिए। पेरिस में एक समिट हुई थी फ्रांस में 2019 में। इस समिट को ऑर्गेनाइज किया गया था या को चेयर किया गया था न्यूजीलैंड और फ्रांस के द्वारा। न्यूजीलैंड में क्राइस्ट चर्च में एक हमला हुआ था, आपने हो सकता है उस समय की न्यूज को अगर सुना हो। सिटी है एक न्यूजीलैंड की क्राइस्ट चर्च, वहां पर ऑस्ट्रेलिया के एक टेररिस्ट ने अटैक किया था, जबकि वो लाइव स्ट्रीम भी था, और उसने 51 जो मुस्लिम कम्युनिटी के मेंबर्स हैं उनकी हत्या कर दी थी। उसके बाद से ये मामला काफी हाईलाइट हुआ कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल अगर इस प्रकार से एक्सट्रीमिज्म को स्प्रेड करने के लिए किया जाएगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसी ऑब्जेक्टिव से ग्लोबल प्लेज के साथ इस पूरे इनिशिएटिव को लाया गया, जिसमें दुनिया भर की सरकारें और टेक्नोलॉजी पार्टनर्स को इन्वाइट किया गया। ध्यान दीजिएगा कि जब इस समिट को बुलाया गया था तो यूएस को भी इन्वाइट किया गया था। ट्रंप जी उस समय हुआ करते थे, उन्होंने आने से मना कर दिया था, जिसके बाद यूएसए का काफी क्रिटिसिज्म हुआ था कि इतना अच्छा इनिशिएटिव है, उसके बाद भी यूएस इसका हिस्सा नहीं बन रहा है। खैर, अभी उन्होंने ये अनाउंस किया है कि वो इस इनिशिएटिव का हिस्सा बनेंगे। 17 कंट्रीज ने उसे उसी समय साइन कर दिया था इस एग्रीमेंट को, 31 कंट्रीज ने बाद में ज्वाइन किया था। इंडिया इसका एक पार्ट है, आपको याद रखना है। हालांकि इस कॉल टू एक्शन में जो भी प्लेज ली जाती है वो नॉन बाइंडिंग होती है।
अगर आप इन कमिटमेंट्स को फॉलो नहीं भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए, इसमें तीन सेक्शंस हैं। एक गवर्नमेंट्स के लिए है, दुनिया भर की जो सरकारें हैं। दूसरा ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए, जिनका इस्तेमाल कई बार इस प्रकार के एक्सट्रीमिज्म के लिए किया जाता है। और तीसरा कि दोनों आपस में कोऑर्डिनेट कैसे करेंगे। मेजर्स में यह है कि कई सारे मेजर्स ऑप्ट करें, गवर्नमेंट्स भी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस भी और कंपनीज भी, ताकि हम इसे काउंटर कर सकें। क्या करना होगा, हम ऐसे टूल्स को डेवलप करें कि टेररिस्ट या वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट कंटेंट को अपलोड ना किया जा सके। दूसरा, हम वायलेंट एक्सट्रीमिज्म को काउंटर कैसे करें। तीसरा, हम ट्रांसपेरेंसी को एनहेंस करें ताकि ऐसे कंटेंट को डिटेक्ट और रिमूव किया जा सके। और चौथा, हम कुछ ऐसा एल्गोरिथम सेट कर दें कि अगर किसी ने ऐसा कंटेंट गलती से अपलोड कर भी दिया है तो वो लोगों तक पहुंचे ही ना। तो ये पूरा इनिशिएटिव है Christchurch call to action. Next article e Sanjeevani के बारे में है। कोविड की सिचुएशन चल रही है, ऐसे इनिशिएटिव्स के बारे में सबको पता होना चाहिए। डिफेंस में जो पहले डॉक्टर्स काम करते थे, अब वो ऑनलाइन कंसल्टेशन दे रहे हैं लोगों को ई संजीवनी के तहत। ये एक फ्लैगशिप टेलीमेडिसिन प्लेटफॉर्म है जिसे centre for development of advance computing के द्वारा डेवलप किया गया ministry of health and family welfare के तहत। ये फ्री कंसल्टेशन देते हैं इंडियन सिटीजन्स को। इसके दो हिस्से हैं। ई संजीवनी, इसमें एक डॉक्टर दूसरे डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है। हब एंड स्पोक मॉडल से जो एक्सपर्ट्स हैं उनके जरिए एक लाख पचास हजार हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स को जोड़ा गया है। एक है ई संजीवनी ओपीडी, जिसमें कोई सामान्य नागरिक डॉक्टर से टेली कंसल्टेशन के जरिए अपनी बातें बता सकता है और मेडिसिन का रिकमेंडेशन ले सकता है। कि ग्रीन ऊर्जा अवार्ड के बारे में है। जैसा कि हम सभी लोगों को पता है, यूपीएससी अवार्ड वगैरह पे क्वेश्चन नहीं पूछती, इसलिए इस अवार्ड से ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये बॉडी है जिसे ये अवार्ड दिया गया है, that is IREDA, Indian renewable energy development agency. ये एक प्रकार की एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। इन्हें ये ग्रीन ऊर्जा अवार्ड इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में बहुत बढ़िया फाइनेंसिंग की और इस पूरे सेक्टर को लीड किया। ये अवार्ड इन्हें दिया गया है इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा। बात करते हैं इरेडा के बारे में। ये एक मिनी रत्ना कंपनी है जो कि ministry of new and renewable energy के एम्बिट में काम करती है। 1987 में इसे फाउंड किया गया था। इनका काम यह है कि रिन्यूएबल एनर्जी के जो भी सोर्सेस हैं उसके संबंध में प्रोजेक्ट्स को तैयार करना, प्रमोट करना, डेवलप करना और उन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड करवाना। जो इरेडा है इसे एक पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के रूप में नोटिफाई किया गया था 1956 के कंपनीज एक्ट के तहत। बाद में इसे आरबीआई के तहत या आरबीआई के एम्बिट में एनबीएफसी के तौर पर भी रजिस्टर कर दिया गया। इरेडा का मोटो है एनर्जी फॉरएवर। ये एकमात्र डेडिकेटेड इंस्टीट्यूशन है जो इंडिया में रिन्यूएबल एनर्जी या फिर एनर्जी इफिशिएंट प्रोजेक्ट्स के लिए फाइनेंसिंग करता है। So that was all about IREDA. Next article ivermectin drug के बारे में है। कई बार हम बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, हमारे पास उसका सोल्यूशन नहीं होता, हमें समझ में नहीं आ रहा होता कि क्या करना है, लेकिन हम कुछ करना चाहते हैं तो हम कुछ भी करने लग जाते हैं। बिल्कुल यही हो रहा है। अभी कुछ समय पहले न्यूज आई कि गोवा की गवर्नमेंट ने यह कहा कि उनके यहाँ जो भी लोग 18 साल से अधिक उम्र के हैं, प्रेग्नेंट वुमेन और लैक्टेटिंग मदर्स को छोड़कर, वो आइवरमेक्टिन ड्रग का सेवन करना शुरू कर दें, तब भी जब उनके अंदर कोविड नाइनटीन के सिम्टम्स ना हो तो भी। उनका यह कहना है कि हमारे यहाँ हॉस्पिटल्स की कैपेबिलिटी खत्म हो गई है, क्रिटिकल कंडीशन है, पेशेंट्स को हम एडमिट नहीं कर पा रहे हैं, तो अगर लोग आइवरमेक्टिन का सेवन करेंगे तो ये एक प्रिकॉशनरी ड्रग की तरह वर्क करेगा, जो इस दवा को खा लेगा उसे इन्फेक्शन होगा ही नहीं। अब ये खबर उत्तराखंड तक पहुंची तो उत्तराखंड को भी चुलबुली मची। उन्होंने कहा कि बैठे बैठे क्या करें, करना है कुछ काम, आइवरमेक्टिन बांट दो, लेके प्रभु का नाम। लेके प्रभु का नाम क्यों? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ इस बात पर सहमत नहीं है। उनका यह कहना है कि हमें नहीं पता कि कोविड नाइनटीन पेशेंट्स को आइवरमेक्टिन ड्रग सही तरीके से ट्रीट करता भी है कि नहीं करता है, हमारे पास इसके एविडेंसेस नहीं है। इनफैक्ट जो कंपनी आइवरमेक्टिन ड्रग को बनाती है, मैन्युफैक्चर करती है, उन्होंने भी इस बात का विरोध किया है। उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों को इस दवा को दे देना जिनमें कोविड नाइनटीन के कोई सिम्टम्स नहीं है, ये सही नहीं है। हालांकि पिछले साल जब कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स को क्योर किया जा रहा था तो इस दवा का इस्तेमाल किया गया था, लेकिन जिसको सिम्टम्स ना हो उसे भी रैंडमली खिला देना ये कहां तक उचित है। और ये तो कोविड नाइनटीन के ट्रीटमेंट की दवा भी नहीं है। 1975 में इसे बनाया गया था पैरासाइटिक इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए। कोई स्किन इन्फेक्शन हो गया जो पैरासाइट की वजह से हुआ है, या पेट में कीड़े वगैरह हो गए, तो इस दवा को लिया जाता था। इसमें इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में अगर कोई इन्फेक्शन हुआ है, जिसमें माउथ से लेकर एनस तक का पूरा स्ट्रक्चर आता है जहां से हमारा खाना गुजरता है, स्किन और आईज, इसके इन्फेक्शन में इस दवा का इस्तेमाल किया जा रहा था। अब ये वर्क कैसे करता है? ये पैरासाइट्स को पैरालाइज करके उन्हें जान से मार देता है। फर्दर ये एडल्ट पैरासाइट्स को लार्वा भी नहीं बनाने देता, तो उनकी ग्रोथ रुक जाती है। इस तरीके से ये पैरासाइट्स को काउंटर करता है, ये तो ठीक है। लेकिन अगर ये पैरासाइटिक इन्फेक्शन की दवा है तो कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स को क्यों दी जा रही है? कुछ समय पहले इसे टेस्ट किया गया था certain types of RNA viruses के ऊपर, जैसे कि एड्स का वायरस, जी का वायरस और सार्स के जो वायरस हैं उनके ऊपर भी। इसी आधार पे हमने ये सोचा कि कोविड नाइनटीन का वायरस भी एक आरएनए वायरस है, तो इस पर भी ट्राई करते हैं, थोड़ा बहुत फायदा मिला होगा तो इस्तेमाल करने लगे। लेकिन कितना कैपेबल है इसका कोई क्लियर डेटा हमारे पास नहीं है, बस इस्तेमाल हो रहा है। हालांकि आइवरमेक्टिन जो है वो जो एक रिवर ब्लाइंडनेस एक बीमारी कही जाती है, ओंकोसेर्सियासिस और फिलारियासिस, इसमें काफी बढ़िया काम करती है। आर्टिकल एम्फोटेरिसिन बी के बारे में है, म्यूकर माइकोसिस, इस पर हमने आर्टिकल डिस्कस किया था ना कि जो पेशेंट्स कोविड नाइनटीन से रिकवर हो रहे हैं उन्हें एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन फेस करना पड़ रहा है, जो कई बार लीथल भी हो जाता है, जानलेवा हो जाता है। म्यूकर माइकोसिस को ट्रीट करने के लिए एक दवा काफी ज्यादा इस्तेमाल की जा रही है, उसका नाम है एम्फोटेरिसिन बी। इसी वजह से इसकी डिमांड भी बहुत ज्यादा हो गई है और ये लगातार न्यूज बना रहा है। ये एक्चुअली में एक फंगिस्टैटिक या फंगिसीडल दवा है। दोनों में अंतर होता है। फंगिस्टैटिक जो दवा होती है वो फंगल पैथोजन की ग्रोथ को रोकती है, जबकि जो फंगीसीडल दवाएं होती हैं वो पैथोजेंस को मार देती हैं। ये दोनों ही तरीके से काम करती है, डिपेंड करता है कि इस्तेमाल कैसे किया जा रहा है। ये दवा जो है वो जो भी फंगी होता है उसके सेल मेम्ब्रेन पर जाकर अटैक करती है और उसके बाद उसे किल कर देती है। देखिए ये है, सपोज करिए एक फंगाई का सेल, तो ये जो ऊपर वाली लाइन है ये नहीं, ये जो नीचे वाली ब्लैक कलर की आपको लाइन दिख रही है ये है सेल मेम्ब्रेन। मतलब ये तो ऊपर वाला, ऊपर वाले को सेल वॉल बोलते हैं, ये नीचे वाला है सेल मेम्ब्रेन, इसी को अटैक करती है ये दवा। आर्टिकल TIFR के कार्बन डाइऑक्साइड कन्वर्जन प्रोसेस के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल ही में the Tata Institute of Fundamental Research यानी कि TIFR के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने कार्बन डाइऑक्साइड कन्वर्जन प्रोसेस का एक बहुत ही बढ़िया सा और सस्ता सा तरीका ईजाद कर लिया है। देखिए, ग्लोबल वार्मिंग एक बहुत बड़ी समस्या है जिससे पूरी दुनिया जूझ रही है। ग्लोबल वार्मिंग कॉज करने वाले कई सारे एजेंट्स हैं, कई सारी गैसेस हैं जो ग्लोबल वार्मिंग कॉज करती हैं। उसमें एक एजेंट ये कार्बन डाइऑक्साइड भी है। चूंकि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है CO2 का, वो काफी तेजी से बढ़ा है, इसलिए ये ज्यादा खतरनाक भी है। CO2 से निजात पाने का एक अच्छा सा तरीका तो ये हो सकता है कि हम इसे किसी और चीज में कन्वर्ट कर दें। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि जब भी आप CO2 को किसी और चीज में कन्वर्ट करेंगे तो जो कन्वर्जन प्रोसेस होगा उस कन्वर्जन प्रोसेस की एक कॉस्ट होगी, एक कीमत होगी। तो भला कोई क्यों अनायास ही CO2 को किसी और चीज में कन्वर्ट करने लग जाएगा ताकि ग्लोबल वार्मिंग ना हो। तो कोशिश ये की जाती है कि जब भी हम CO2 को या किसी और ग्रीन हाउस गैस को किसी और चीज में कन्वर्ट करें तो जो बाई प्रोडक्ट, जो रिजल्ट हमें मिले उसकी एक कीमत हो, उसकी एक वैल्यू हो, ताकि ये जो कन्वर्जन प्रोसेस की कॉस्ट है वो हम निकाल सकें। समझ रहे हैं बात? CO2 को अगर हम किसी चीज में कन्वर्ट कर रहे हैं तो उस बाई प्रोडक्ट की भी कुछ वैल्यू होनी चाहिए ताकि उससे हम कन्वर्जन प्रोसेस का खर्चा निकाल सकें। इसका प्रयास किया जाता है। देखिए, हम इंसान मार्स पे जाना चाहते हैं, लेकिन मार्स पर जाना इतना आसान नहीं है। एक्चुअली में मार्स पर जाने में समस्या नहीं है, मंगल ग्रह पे जाने में समस्या नहीं है, वहां से लौटने में समस्या है, क्योंकि हमारे पास अभी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी या फ्यूल नहीं है जिसे बहुत कम स्पेस में बहुत ज्यादा स्टोर किया जा सकता हो। तो हम मार्स पर इंसानों के साथ पहुंच तो जाएंगे, लेकिन हम वहां लैंड करने के बाद इतना फ्यूल नहीं बचा पाएंगे कि हम वापस आ सकें, तो लौटने में दिक्कत हो जाएगी। मैं तो नहीं जा रहा मार्स पे, जब तक वहां से लौटने की व्यवस्था नहीं हो जाती मैं यहां धरती पर से हिलूंगा भी नहीं। आपको जाना है तो आप देख लीजिए। अब आपको लग रहा होगा कि आज इन महाशय को क्या हो गया है, अभी तो बात चल रही थी ग्रीन हाउस गैस पर, ग्लोबल वार्मिंग पे, और अभी मार्स पर जाने की बात होने लगी। ये दोनों कहानियां लिंक हो जाएंगी अभी, बस ध्यान से सुनिएगा।
देखिए, दुनिया भर के वैज्ञानिक चाहते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को, जो कि एक बहुत ही प्रॉब्लमैटिक ग्रीन हाउस गैस है, इसे किसी यूजफुल फ्यूल में कन्वर्ट कर दिया जाए। उस फ्यूल की एक वैल्यू होगी। इसके लिए जो तरीका है, होली ग्रेल का मतलब होता है एक ऐसी चीज जिसे आप बहुत इच्छा से पाना चाहते हैं। इसके लिए काफी लंबे समय से दुनिया भर के वैज्ञानिक प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। तो दुनिया भर के वैज्ञानिकों को परेशान देख TIFR के वैज्ञानिकों ने मोर्चा संभाला। उन्होंने कहा कि आप लोग बेकार में परेशान हो रहे हैं, इधर आइए, हम बताते हैं कैसे होगा। उन्होंने कहा कैसे होगा? बोले सब लोग पालथी मार के बैठ जाइए। सब लोग बैठ गए। बोले ये कार्बन डाइऑक्साइड है? बोले हाँ है। बोले इसी को कन्वर्ट करना है ना? बोले हाँ इसी को कन्वर्ट करना है। बोले इसमें पानी मिला दो। बोले ठीक है, पानी मिला दिया। बोले अब इसमें मैग्नीशियम भी मिला दो। बोले मैग्नीशियम भी मिला दिया। बोले अब इसको रख दो। बोले अरे भाई आपने कार्बन डाइऑक्साइड में वाटर मैग्नीशियम मिला दिया है, कुछ टेम्परेचर कुछ प्रेशर का भी तो ध्यान रखना पड़ेगा। बोले कुछ ध्यान व्यान नहीं रखना है, रूम टेम्परेचर रूम प्रेशर पे रख दो, कोई टेंशन नहीं है। बोले अब क्या? अब बोले अब इंतजार करो, पंद्रह मिनट तक वेट करो, काम हो जाएगा। पंद्रह मिनट बीत गए। उन्होंने बोला अब क्या, काम हो गया? बोले बिल्कुल हो गया, आप बैठे बैठे उसको ताक रहे थे, इसने नौ स्टेप कंप्लीट कर लिए। तो बोले नौ स्टेप में आपको मिला क्या? तो TIFR के वैज्ञानिक बोले हमें मिल गया मीथेन, हमें मिला मेथनॉल, हमें मिला फॉर्मिक एसिड और हमें मिला थोड़ा सा हाइड्रोजन। बोले ये आपको अलग अलग स्टेप्स में कैसे मिले? बोले देखो नाइन स्टेप का पूरा मैकेनिज्म कंप्लीट हुआ है पंद्रह मिनट में। इसमें हमें पहले स्टेप पे मिला है हाइड्रोजन, हमें मिला चौथे स्टेप पर फॉर्मिक एसिड, हमें मिला छठे स्टेप पर मेथनॉल और हमें लास्ट स्टेप पर मिला है मीथेन। तो बाकी वैज्ञानिकों ने कहा कि मान लो मीथेन हमें नहीं चाहिए तो बोले अरे यार यही तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बाकी तुमको नहीं चाहिए तो मेथनॉल वाले छठे स्टेप पे रोक देना ना, हमने कब मना किया। मतलब आप बीच में भी इस प्रोसेस को रोक सकते हैं। बाकी इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है मीथेन। ये प्रोसेस एक्सेप्शनली सिंपल और सेफ है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे खास बात, बहुत ही सस्ता है। अभी तक जो भी कार्बन डाइऑक्साइड के कन्वर्जन प्रोटोकॉल तैयार किए गए हैं आज तक, उनमें ये सबसे सस्ता है। इसके दौरान हमें मैग्नीशियम कार्बोनेट भी मिलता है जो कि इसी का बाई प्रोडक्ट है। इसका इस्तेमाल ना केवल ग्रीन सीमेंट में किया जाता है, रादर फार्मा इंडस्ट्री में भी किया जाता है। तो आपने देखा कि कन्वर्जन प्रोसेस एक तो बहुत सस्ता है, काफी सिंपल और सेफ है, एट द सेम टाइम जो हमें बाई प्रोडक्ट मिल रहे हैं उसकी भी एक कॉस्ट है, मतलब फायदा होगा। अगर हम इस प्रक्रिया को अच्छी तरीके से सेटअप कर पाए तो डेफिनेटली कार्बन डाइऑक्साइड गैस से निजात पाने में ये एक रिवोल्यूशनरी कदम होगा। अब मामला मार्स का आता है। मंगल ग्रह की बात क्यों हो रही थी? मार्स का डायमेंशन क्या है? जैसे कि मैंने आपको बताया कि मार्स पर जाने में दिक्कत नहीं है, लौटने में दिक्कत है, क्योंकि हमारे पास फ्यूल नहीं है। इसका एक सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है कि हम जाएंगे अर्थ से मार्स पर और लौटने के लिए जो फ्यूल है वो हम यहां मार्स पर ही बना लेंगे।
लेकिन कौन सा फ्यूल हमें चाहिए? हमें लौटने के लिए चाहिए मीथेन, क्योंकि मीथेन एक रॉकेट फ्यूल होता है। मुद्दे की बात यह है कि मार्स पर मीथेन के अभी प्रॉपर एविडेंसेस हमारे पास नहीं है। एक बार हल्ला मचा था कि मार्स पर मीथेन डिटेक्ट हुआ है, बट कुछ क्लियर कट निकल के नहीं आया। आपको याद हो कि ये जो प्रोसेस हमने अपनाया था यहां इस कार्बन डाइऑक्साइड के प्रोसेस में, इसमें हमने क्या मिलाया था? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और मैग्नीशियम। और हमें बाई प्रोडक्ट के तौर पे क्या मिला था? मीथेन। यही मीथेन तो चाहिए हमें मार्स पे। मतलब अगर हमें मार्स पे मीथेन नहीं मिल रहा कोई बात नहीं, लेकिन मीथेन की जगह पे अगर ये तीनों चीज हमें मिल जाए तो मीथेन तो हम वहीं बना लेंगे। और अगर हमने वहां मीथेन बना लिया तो हम वापस भी लौट पाएंगे। देखिए मैं आपको बताता हूं कि मार्स के एटमॉस्फेयर में 95% से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है। मतलब CO2 वाला काम हो गया कि नहीं हो गया? हो गया बढ़िया से। मार्स में वाटर जो है वो आइस के फॉर्म में है, वहां पर बर्फ के फॉर्म में वाटर है, मतलब वहां पर हमें जो H2O है वो भी मिल ही जाएगा। चलो CO2 का भी जुगाड़ हो गया, H2O का भी जुगाड़ हो गया। मार्स का जो सॉइल है वहां पर मैग्नीशियम भी बहुत बड़ी मात्रा में है। लो अपना काम तो हो गया, हमें मार्स पे कार्बन डाइऑक्साइड भी मिल गया, आइस में जो वाटर है H2O वो भी मिल गया, और वहां की सॉइल में मैग्नीशियम भी मिल गया। तो जब हम इन तीनों को वहां पर मिक्स करेंगे तो क्या हमें मीथेन नहीं मिल जाएगा? और अगर हमें मार्स पे मीथेन मिल गया तो क्या हम इसका इस्तेमाल रॉकेट फ्यूल की तरह करके वहां से वापस नहीं लौट सकते? मतलब कि अगर ये पूरा मैकेनिज्म सक्सेसफुल होता है मार्स पर भी, तो मार्स पर जाकर वहां से लौटना बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन एक दिक्कत है, ध्यान दीजिएगा, इस पे अभी और रिसर्च रिक्वायर्ड है। क्यों? क्योंकि यहां पर जैसे मैंने आपको बताया ये पूरा जो एक्सपेरिमेंट हुआ है वो रूम टेम्परेचर पे हुआ है 26.5 डिग्री सेल्सियस पे, जबकि जो मार्स का एवरेज टेम्परेचर है वो माइनस सिक्सटी थ्री डिग्री सेल्सियस है। अब हमें ये देखना है कि इतने लो टेम्परेचर पे ये प्रक्रिया कैसे काम करती है। अगर ये काम कर गई ना तो मार्स एक्सप्लोरेशन में समझिए कि एक जैकपॉट हाथ लग गया है, मतलब मजा आ जाएगा। तो कुल मिला के TIFR की जो अचीवमेंट है ये बहुत ही बढ़िया है। उम्मीद करता हूं ये पूरा आर्टिकल आपको समझ में आया होगा। वो migration and development brief report के बारे में है। ये जो रिपोर्ट है ये वर्ल्ड बैंक ने रिलीज की है। इस रिपोर्ट में हमें इंफॉर्मेशन दी गई है रेमिटेंसेस के बारे में, मतलब किस देश में कहां से कितना रेमिटेंस जा रहा है। अब चूंकि वो बात रेमिटेंसेस की करेंगे तो ये भी बता ही देंगे ना कि किस देश से कितने लोग कहां पे हैं। तो माइग्रेशन और रेमिटेंस दोनों की बात यहाँ पे की गई है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो सबसे पहले मैं आपको यही बता देता हूं कि रेमिटेंस का मतलब क्या होता है। एक देश से दूसरे देश में कई सारे लोग काम करने जाते हैं तो वहां पर वो अपनी फैमिलीज के लिए अपने देश में पैसा वापस भेजते हैं, इसे रेमिटेंस कहा जाता है। जो लो इनकम और डेवलपिंग कंट्रीज हैं, रेमिटेंस उनकी आय का एक बहुत ही महत्वपूर्ण साधन है। अब देखिए, इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है माइग्रेशन एंड रेमिटेंस यूनिट के द्वारा, जो कि वर्ल्ड बैंक की एक विंग है जो डेटा वगैरह कलेक्ट करती है। इस रिपोर्ट को साल में दो बार रिलीज किया जाता है, मतलब हर छह महीने में एक बार ये रिपोर्ट तैयार होकर आ जाती है। ये हमें की डेवलपमेंट की अपडेट देती है, मतलब किस देश से कहाँ कितने लोग गए, मतलब माइग्रेशन, और किस देश से कितना पैसा किस देश में जा रहा है।
एट द सेम टाइम ये बताते हैं आगे आने वाले हिस्से में भी क्या प्रोजेक्शंस हैं, रेमिटेंस के फ्लो का क्या मैकेनिज्म रहेगा। तो इंडिया के बारे में क्या फाइंडिंग्स आई हैं? 2020 में इंडिया ने दुनिया में सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस अवेल किए हैं। इसके बाद नंबर है चाइना का, मैक्सिको का, फिलीपींस, इजिप्ट, पाकिस्तान, फ्रांस और बांग्लादेश का। इंडिया में जो रेमिटेंसेस हैं वो 83 बिलियन यूएस डॉलर के इक्विवेलेंट आए हैं, ठीक है, 2020 में। जबकि हमने देखा कि कोविड नाइनटीन की वजह से इकोनॉमीज की हालत काफी खराब थी, बट रेमिटेंसेस आए। अगर आप 2019 से तुलना करें तो हमें केवल 0.2% ही कम मिला है, मतलब मोर और लेस उतना ही मिल गया। इसमें सबसे ज्यादा जो पैसा कम हमारे पास आया है वो यूएई से आया है। यूएई से जो भी आता था उसका 17% कम आया है, बट बाकी जगहों से जाए कि यूएसए और बाकी जो दूसरे देश हैं वहां से हमारे पास पर्याप्त पैसा आ गया। बाहर हमारे देश से 2020 में 7 बिलियन डॉलर गए हैं, 2019 में 7.5 बिलियन डॉलर गए थे, बट ठीक है, थोड़ा हुई, थोड़ा ही अंतर आया है, लेकिन आने वाला भी पर्याप्त आ गया है।
इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि है फेक बस्टर्स के बारे में। आईआईटी रोपड़ और मोनाश यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया, इन दोनों ने मिल के एक फेक बस्टर नाम का एक डिटेक्टर डेवलप किया। ये क्या करता है कि जो भी कुछ लोग मीटिंग में ज़बरदस्ती घुसे रहते हैं, कई प्रैंक चल रहे थे, आपने देखा होगा कि लोग ज़बरदस्ती मीटिंग्स में घुस जाते थे इलीगली और बिना किसी को पता लगे, और फिर वो या तो उसको डिस्टर्ब करते थे या वो उन मीटिंग्स को लीक कर दिया करते थे। तो फेक बस्टर एक ऐसा डीप फेक डिटेक्शन प्रोग्राम है जो ये पहचान लेगा कि कौन किसी मीटिंग में बाहर से आया है बिना परमिशन के, या कौन इम्पोस्टर बैठा है, कौन वहाँ पे वीडियो फुटेज को अपना डिस्टॉर्ट कर रहा है, जो कैमरे में अपने वीडियो फुटेज को डिस्टॉर्ट करके वहाँ रख देते थे, कोई और बैठा हुआ दिखता था लेकिन असल में वहाँ कोई और बैठा होता था। तो इन सभी चीज़ों की जो वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग में प्रॉब्लम्स आ रही थी, क्योंकि प्रैंक तो आपने देखे हैं, पर कंपनीज का इंपॉर्टेंट डेटा होता है, कुछ सीक्रेट बातें होती हैं, सारी लीक नहीं की जा सकती और इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए ये आईआईटी रोपड़ और मोनाश यूनिवर्सिटी ने मिल के ये फेक बस्टर नाम का एक डीप फेक पहचानने वाला प्रोग्राम लॉन्च किया है। तो ये आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों काम करता है, जूम, स्काइप एटसेट्रा एटसेट्रा सारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉल्यूशंस पे काम कर पाएगा, क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है इनसे, राइट। और फेस मैनिपुलेशन हो, डीप फेक्स हो, सबको पहचान लेगा। अब डीप फेक्स क्या होती हैं, आपने देखा होगा कभी कभी आपको बराक ओबामा की वीडियोस मिली होंगी जो वो हिंदी बोल रहे हैं या नरेंद्र मोदी गाना गा रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें जो होती हैं वो असल में मिमिक करती हैं, उनके असली वीडियो को मिमिक करके उनके चेहरे को इस तरह कंस्ट्रक्ट करती है कि आपको लगता है कि वो व्यक्ति गाना गा रहा है या वो व्यक्ति वो बोल रहा है। तो वो वीडियो कॉलिंग प्लेटफॉर्म पे अक्सर डीप फेक्स का इस्तेमाल किया जाता था किसी और का रूप लेके बात करने के लिए, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, ठगने के लिए या फिर उनको एक्सटॉर्ट करने के लिए। तो इन सभी को रोकने के लिए ये काम किया जा सकता है। और यहाँ तक कि अब तो हम देख रहे हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन में स्टूडेंट्स ने भी इसका इस्तेमाल किया, जॉब इंटरव्यूज में इस्तेमाल किया कि लग रहा है कि कोई और बैठा हुआ है लेकिन वहाँ कोई और बैठ के आंसर लिख रहा है। तो उन सबको पकड़ने के लिए बहुत अच्छा है कि प्रोग्राम लॉन्च किया गया फेक बस्टर। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कॉप्स फ्लावर के बारे में, जो कि सैन फ्रांसिस्को के बे एरिया में देखने को मिला। इस फूल की खास बात यह है, इसकी अपीयरेंस ऐसी कि इसका स्टेम बहुत मोटा है और इसे एक फैलस की अपीयरेंस देता है। एक फ्लावरिंग प्लांट है जो कि सुमात्रा इंडोनेशिया में पाया जाता है। इसके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लिए है कि क्योंकि इसका दुनिया का ये सबसे बड़ा अनब्रांच्ड इनफ्लोरेसेंस है, मतलब अगर आप देखें इसका तना काफ़ी मोटा होता है और इसमें सिर्फ एक तना होता है, राइट। जैसे इस, इस फूल में आप देखें सिर्फ एक तना होता है और इसमें कोई ब्रांच नहीं होता। तो इसलिए इसकी खास बात यह है कि सबसे बड़ा दुनिया का अनब्रांच्ड एक तरह का फ्लावरिंग ट्री है ये। और ख़ास बात यह कि अभी एंडेंजर्ड प्लांट की कैटेगरी में आया है आईयूसीएन के अंतर्गत। इसके अलावा हमें और डिटेल में इसके जाने की उतनी ज़रूरी नहीं, ज़रूरत नहीं है। ऑब्वियसली एक डेटा की लिमिट है, आप कितना डेटा याद रख सकते हैं, सब कुछ तो याद रखना पॉसिबल नहीं है। पर हाँ, हमें पता होना चाहिए कॉर्प्स फ्लावर क्या इंडिया में मिला, नहीं, कहाँ मिला, सुमात्रा में मिला था। और क्या इसकी, क्या इसकी स्पेशल फीचर्स हैं कि ऑलरेडी अभी ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, फेललेस के जैसा इसका डिज़ाइन है और इसके अंदर एक मांस की बदबू सी आती है, जो सड़े हुए मांस की बदबू सी आती है, पंजेंट स्टेंच कह सकते हैं इसको। तो ये एक इसकी पहचान होती है, इसलिए इसे कॉप्स फ्लावर भी कहते हैं ना, मतलब कॉप्स मतलब लाश होती है, तो लाश के जैसा फूल। तो याद रखना इसको आसान है, लाश के जैसा फूल जिसके अंदर एक लाश की तरह बदबू आती है और जो स्टेम जिसका बहुत बड़ा होता है। अगला आर्टिकल है दीप कोविन के बारे में। दीप कोविन असल में डीआरडीओ ने एक देसी एक टूल किट बनाया है, एक किट डेवलप किया है जिससे एंटीबॉडी डिटेक्ट होती है, जिसके थ्रू पता लगाया जा सकता है कि भाई कोविड नाइन्टीन हो रहा है या नहीं हो रहा, किसी को है या नहीं है। तो ये किसने डेवलप किया है? तो डीआरडीओ की ही लैब है एक, डीआरडीओ की लैब का नाम है defence physiology and allied sciences. खास बात इसकी ये है कि ये बोथ न्यूक्लियोकैप्सिड और स्पाइक दोनों को चेक करता है और डेढ़ साल तक चल सकता है ये, और इसको आईसीएमआर की अप्रूवल भी मिल चुकी है। अब खास बात मैंने बोला कि एंटीबॉडी चेक करता है, तो एंटीबॉडी क्या होती है और एंटीजन क्या होती है ये आपको पता होना चाहिए। एंटीजन टेस्ट के बारे में भी कुछ टाइम पहले बहुत न्यूज़ रही थी। तो जब भी हमारी बॉडी को लगता है कि कोई बाहर से कुछ आक्रमण हुआ है, कोई आउटसाइड मटेरियल हमारी बॉडी में एंटर हुआ है, तो हमारे शरीर खुद उससे लड़ने के लिए कुछ प्रोटीन्स निकालता है, कुछ ऐसे एंटीबॉडीज़ निकालता है जो उनसे लड़ सके, टू फॉरेन सब्सटेंस से लड़ने के लिए। वो जो चीज़ें निकलती हैं those are called as antibodies, और जो फॉरेन सब्सटेंस होता है उसको कहते हैं एंटीजन, राइट। तो एंटीबॉडीज़ एंटीजन्स को पहचानेंगे, उन पर अटैक करेंगे। तो प्रॉब्लम ये है कि अभी जब कोरोना किसी को होता है तो जो दवाइयाँ दी जाती हैं स्टेरॉइड्स, वो हमारी एंटीबॉडीज़ को और कम करती हैं, तो इससे हम ससेप्टेबल होते हैं बाकी बीमारियों को लेकर। इसीलिए हम देखते हैं वाइट फंगस या जो ब्लैक फंगस है उसका अटैक हमारी बॉडी पे बढ़ जाता है, जो आमतौर पे हमें इम्पैक्ट नहीं करते। वो क्यों होता है? इन्हीं एंटीबॉडीज़ की कमी की वजह से। इसको जानबूझ के कम किया जाता है। अगर आप और डिटेल में पढ़ें तो कुछ की टर्म्स हैं, आप उसको ज़रूर पढ़िएगा। ऑटो इम्यून डिजीज़ क्या होती है और कैसे कोविड असल में आता है, इसके बारे में हमने ऑलरेडी लेक्चर्स कवर किए हुए हैं, कोविड कैसे होता है और क्या इसका बेसिक डिफरेंस है बाकी बीमारियों की तुलना में। कि भाई एक नॉर्मली जैसे एड्स जब किसी को होती है या किसी को कोविड हो रहा है या किसी को नॉर्मल लेट से सर्दी खांसी या बुखार हो रहा है, तो तीनों में क्या बेसिक डिफरेंस है, बैक्टीरियल और एक वायरल इन्फेक्शन में क्या फ़र्क होता है, ये आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। ठीक है, next topic which is about New York's vax and sketch scratch program. असल में न्यूयॉर्क में जो वहाँ के गवर्नर है उन्होंने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है कि भाई अगर आप वैक्सीनेशन लेने जा रहे हैं और आप अट्ठारह साल से ऊपर के हैं तो आपको एक फ्री लॉटरी की टिकट दी जाएगी।
अगर आप जो सरकार द्वारा चलाए गए दस जो संस्थान है वहाँ जाके वैक्सीनेशन लेते हैं तो एक फ्री लॉटरी देंगे। अगर आप जीते तो भाई आप मालामाल हो जाएंगे। पाँच मिलियन की, की ये लॉटरी है ताकि लोग प्रोत्साहित हों आके वैक्सीनेशन करवाने के लिए। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर कभी ऑप्शन में आ गया तो आपको ऐसा लग सकता है कि भाई सरकार क्यों लॉटरी टिकट बेचने लग गई। तो इंडिया में तो लॉटरी बैन है असल में, पर यूएस में अलाउड है और नॉर्मली ये बीस डॉलर की लॉटरी टिकट हुआ करती थी जो अब फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है उन लोगों को जो अट्ठारह साल से ऊपर के हैं और आके लॉटरी टिकट ले सकते हैं। तो जस्ट ये एक प्रोग्राम है which is New York का वैक्स एंड स्क्रैच प्रोग्राम। और कई लोगों का ऐसा का ऐसा डाउट था कि पीडीएफ जो है, जो कंटेंट है वो आपको कहाँ मिलेगा, तो आप हमारे Telegram channel only I S nothing else को ज्वाइन कर सकते हैं, जो इस लोगों के साथ आपको मिलेगा अगर आप सर्च करते हैं तो। और इस चैनल पे आपको सारा जो भी कंटेंट चाहिए, पीडीएफ चाहिए, वो सारी वहाँ अवेलेबल है, which is again I will repeat only I S nothing else. Then we move to next point which is about electronic travel authorization scheme जो यूके ने शुरू की है। इसके तहत जो भी अगर उनके देश जाना चाहेगा, अगर कोई ट्रैवलर्स किसी लोगों के पास अगर यूएस का वीज़ा होता है तो कई कई देशों में आप यूएस वीज़ा दिखा के ही घुस जाते हैं कि भाई आओ आपके पास यूएस वीज़ा है तो आप पच्चीस तीस देश ऐसे ही जा सकते हैं, पासपोर्ट पे लग गया यूएस स्टैम्प तो that's it enough. तो उसी तरह से यूके का भी कुछ रूल है कि कुछ देशों के वीज़ा जब आपके पास हैं तो आप यूके एंटर कर सकते हैं। तो वो लोग जो वहाँ ऐसे ही एंटर करते थे एज अ टूरिस्ट और कुछ दिनों के लिए, एक हफ्ते के लिए, वो ऐसा नहीं कि हमेशा हमेशा के लिए, कुछ टाइम पीरियड के लिए आप एंटर कर सकते हैं किसी भी देश में। एक दूसरे देश के वीज़ा पर भी जो ज़्यादा इसे कह सकते हैं सिक्योर माना जाता है। तो जब आप कोई अब विदाउट वीज़ा इमिग्रेशन स्टेटस के लिए अप्लाई करेगा यूके जाने के लिए, तो उसको पहले अपने अपनी सारी एक डिटेल देनी होगी, जिसके लिए उनकी इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन की जाएगी कि भाई अगर आप शॉर्ट हॉलीडे पे भी आ रहे हैं तो पहले वो आपको चेक करेंगे कि भाई आदमी सही है या नहीं, या ये जो पर्सन है या ये should be allowed और नॉट. तो वो किस लिए है, सिक्योरिटी चेक बढ़ाने के लिए। और ये सब ऑटोमेटिक तरीके से होगा, पूरा चेक करेंगे जहाँ जहाँ हो सकता है डेटाबेस में, ताकि आप तभी जा पाएँ जब आपको क्लियरेंस मिल जाए। ये स्कीम, इससे खास बात ये कि इससे ही पता लग जाएगा कितने लोग कितनी बार कहाँ कितने देशों में एंटर किए हैं और वो यूके में एंटर कर रहे हैं, तो उनकी सिक्योरिटी के लिए ज़्यादा अच्छा है। आगे बात आती है सन हेलो की। हाल ही में हमने देखा कि एक नया फिनोमिना देखा गया कि रेनबो बना सन के चारों तरफ आसपास, तो एक हेलो सा बना देता है ये। तो ख़ास बात क्यों हुआ भाई ऐसा ये, तो नॉर्मल सी कहानी है कि जो इसे बाईस डिग्री हेलो भी कहते हैं, असल में एक ऐसा जो सनलाइट यहाँ से निकल रही है तो अलग अलग पार्टिकल्स होते हैं, तो उनसे जब वो रिफ्लेक्ट करते हैं हेक्सागोनल आइस क्रिस्टल्स के साथ, तो हमें ऐसा ये फिनोमिना दिखाया जाता है। रिफ्लेक्शन क्या होता है, जब भी लाइट किसी एक मीडियम से निकल के दूसरे मीडियम में जाती है तो थोड़ा सा उसकी डायरेक्शन चेंज होती है, which is called as refraction. Reflection मतलब सीधा रिफ्लेक्ट कर जाती है, रिफ्लेक्ट मतलब जब वो मीडियम से चेंज होती है तो हल्का सा उसमें लाइट की डायरेक्शन हल्की सी चेंज होती है, थोड़ी सी लाइट अपनी डायरेक्शन चेंज करती है जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है, उसको हम रिफ्लेक्शन कहते हैं। उसका बेस्ट एग्जाम्पल आपने बच्चों ने पढ़ा होगा कि अगर आप पेंसिल को किसी पानी के जग में डालें तो आपको पेंसिल की टेढ़ी दिखाई देती है, लेकिन पेंसिल तो सीधी होती है, तो वो टेढ़ी इसलिए दिखती है कि लाइट थोड़ी रिफ्लेक्ट हो जाती है जब वो सरफेस से वाटर में जाती है तो। तो उसी चक्कर में जब यहाँ आसपास सन के आसपास कई सारे क्रिस्टल्स होते हैं, आइस क्रिस्टल्स ऊपर के इलाकों में जो क्लाउड्स होते हैं वहाँ, तो उनकी वजह से इस इलाकों में 22 डिग्री के आसपास एक रिंग बन जाती है, जो रिंग एक रेनबो की तरफ होती है और दिखती है कि भाई अच्छा ये सन के आसपास एक रिंग बन गई है, which is sun hello, जो हमें बंगला बेंगलोर में देखने को मिली थी। और कहाँ बनते हैं जो जो मैंने आइस क्रिस्टल गए सिरस क्लाउड्स में मिलते हैं। अब सिरस क्लाउड्स कौन से क्लाउड्स होते हैं? नॉर्मली सबसे ऊपर जो क्लाउड होते हैं वो सिरस क्लाउड्स होते हैं, जो बहुत ही पतले पतले क्लाउड्स होते हैं। और सबसे नियरेस्ट जो क्लाउड्स होते हैं वो कौन से होते हैं? वो क्यूमुलस क्लाउड्स होते हैं, और उसके बाद स्ट्रेटस क्लाउड्स होते हैं। यानी अगर मैं आपको बताऊं कि ये अर्थ है तो यहाँ नीचे पहले कौन से क्लाउड्स होंगे? Cumulus clouds, then there is stratus cloud and at the top of them is cirrus clouds. Cirrus clouds बहुत पतले पतले होते हैं। क्यूमुलस क्लाउड्स में ही जब आपके जो घनघोर बादल दिखते हैं आपको, क्यूमुलस क्लाउड्स ही होते हैं प्राइमरीली। तो ये तीन तरह का डिवीजन होता है। तो सिरस क्लाउड्स सबसे पतले और हेयर लाइक होते हैं, यानी अगर आपको झाड़ू की तरह दिखते हैं आसमान में, और क्योंकि बहुत हाइट पे होते हैं, सबसे टॉप लेयर के क्लाउड्स होते हैं सिरस क्लाउड्स, तो यहाँ पर बीस हज़ार फीट के ऊपर ये रहते हैं, तो यहाँ अक्सर आइस क्रिस्टल्स में होते हैं वो। तो आइस क्रिस्टल्स से अक्सर कभी कभी लाइट रिफ्लेक्ट करेगी ज़्यादा, क्योंकि अलग अलग मीडियम से लाइट मूव कर रही है, पहले वो एयर से आइस में मूव करेगी फिर वो बाहर आएगी, तो इस वजह से रिफ्लेक्शन होता है, जिस वजह से हमें ये सन हेलो दिखाई देता है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बायो हब के बारे में है। हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और स्विस कन्फेडरेशन ने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, समझते हैं ना। ये पहला डब्ल्यू एच ओ द्वारा फैसिलिटेटेड बायो हब फैसिलिटी होगी। अब बायो हब है क्या, पहले जनरल लैंग्वेज में समझिए। आपने देखा होगा कई सारे यूपीएससी एस्पिरेंट पहली बार तैयारी करने के लिए राजेंद्र नगर या मुखर्जी नगर में जाते हैं। वो किसी सीनियर को ढूंढते हैं कि वो उनको बता दे कि एक्चुअली उन्हें कैसे पढ़ना चाहिए। अगर कोई सीनियर उनको गाइड करने के लिए मिल जाए तो क्या फायदा होता है। उस सीनियर ने वहां पर एक साल का दो साल का समय बिताया होता है, कई तरीके की प्रॉब्लम्स को फेस किया होता है, वो उन सारी प्रॉब्लम्स के बारे में उस फ्रेशर को, न्यूकमर को बता देता है, तो वो उन प्रॉब्लम्स को समझ के उसके आगे से काम करना शुरू करता है। उसके लिए उसकी तैयारी आसान हो जाती है कि नहीं? बिल्कुल हो जाती है। बिल्कुल यही प्लान बनाया गया है डब्ल्यू एच ओ बायो हब में। होता क्या है कि कई सारे पैथोजेंस होते हैं जिनको लेकर दुनिया की अलग-अलग लेबोरेटरीज में रिसर्च चल रही होती है। अगर हर व्यक्ति बिगिनिंग पॉइंट से ही रिसर्च करेगा तो सभी को इक्वल अमाउंट ऑफ टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा? लेकिन अगर एक लेबोरेटरी ने पांच महीने तक या छह महीने तक रिसर्च कर ली है और वो लेबोरेटरी बी को ये बता दे कि हमने अपनी रिसर्च में अभी तक ये रिजल्ट्स पाए हैं और लेबोरेटरी बी उसके आगे से काम करे, तो क्या चीजें आसान नहीं हो जाएंगी? बिल्कुल आसान हो जाएंगी। बिल्कुल यही प्लान है। अब देखिए समस्या क्या होती है कि अभी तक पैथोजेंस या उनके रिसर्च के जो रिजल्ट्स होते हैं उनको शेयर करने का जो तरीका है वो बायलैटरल है।
बायलैटरल का मतलब यह है कि कंट्री ए कंट्री बी से बातचीत करेगी और वहां के लेबोरेटरीज में अपनी फैसिलिटीज को, पैथोजेंस को या फिर रिसर्च मटेरियल को शेयर किया जाएगा। ऐसा ही देखिए बिल्कुल एस्पिरेंट्स की प्रिपरेशन में भी होता है। हम एक फ्रेशर जो होता है वो एक सीनियर को ढूंढता है और वो सीनियर जो है वो उन्हें जानकारी दे देते हैं, बिल्कुल यही वन टू वन चलता है। लेकिन जो बायो हब है इसमें क्या होता है, ये एक कलेक्टिव मैकेनिज्म है जिसमें जो भी पैथोजेंस हैं, रिसर्चर्स हैं, उनकी जानकारी होगी और जो भी मेंबर्स हैं वो उस जानकारी का इस्तेमाल करके फर्दर रिसर्च कर सकते हैं। अगर कोई ऐसा प्लेटफॉर्म बना दिया जाए जहां पर कुछ ऐसे सीनियर्स हों जो विलिंग है गाइडेंस देने के लिए और फ्रेशर्स जाके उनसे जो भी क्वेरीज पूछना चाहते हैं वो एक बार में पूछ लें और उनका जवाब कोई भी दे दे तो आसान हो जाएगा ना। बिल्कुल डब्ल्यू एच ओ बायो हब में भी वही किया गया है कि वन टू वन जो बायलैटरल ये सॉल्यूशंस निकाले जाते थे उसकी जगह पे एक कलेक्टिव प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए। होपफुली आपको सारी बातें तो समझ में आई गई होंगी, बाकी जो बातें लिखी हैं उनको भी देख ही लेते हैं। ये वायरसेस और जो बाकी के पैथोजेंस होते हैं उनकी रैपिड शेयरिंग के लिए है, क्योंकि वन टू वन में काफी टाइम लगता है ना। आपने एक व्यक्ति से सवाल पूछा, उसके पास समय होगा तो जवाब देगा, लेकिन अगर बहुत सारे लोग हैं तो जिसके पास जवाब है वो आपको दे देगा। लेबोरेटरीज जो हैं, वो जो पार्टनर्स हैं ग्लोबली, वो सभी लोग एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगे, उसकी जानकारी सभी लोगों के पास आ जाएगी, रिस्क असेसमेंट कर लेंगे कि हाँ कितना खतरनाक है और तैयारी कैसे की जा सकती है इन पैथोजेंस के खिलाफ, इसके बारे में भी बातचीत हो जाएगी। सिग्निफिकेंस यही है कि अभी तक ये बायलैटरली किया जा रहा था, डब्ल्यू एच ओ इस पूरे प्रोसेस को एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म देकर तेज कर देगा। पोटेंशियल देखिए, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक जब आया तो जरूरत यह थी कि हम जल्दी से जल्दी इसका कोई सोल्यूशन निकालें। अगर ऐसे पैथोजेंस को हम शेयर कर लें कि हाँ ये वायरस है, इसके ये जो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स उसमें इन्वॉल्व है वो सब शेयर कर दिए जाएं तो आसानी हो जाएगी उसका सोल्यूशन निकालने में। पैथोजेंस किसी भी प्रकार के हो सकते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई या फिर प्रोटोजोआ। आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि रवांडा जीनोसाइड के बारे में है। आपको जानना चाहिए अगर इतिहास में ऐसी कोई घटनाएं घटित हुई हैं तो। न्यूज़ में ये इसलिए आया है बिकॉज अभी हाल ही में फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ने माफी मांगी है रवांडा से इस जिनोसाइड के लिए। क्या रोल रहा था फ्रांस का इस पूरे जिनोसाइड में? देखिए, उन्नीस सौ चौरानवे में ये नरसंहार हुआ था। इस नरसंहार में लार्जली रवांडा की ही दो जो एथनिक कम्युनिटीज थी वो आपस में भिड़ गई थी। बट रवांडा की सरकारें लगातार ये आरोप लगाती रही हैं कि अगर उस समय फ्रांस ये चाहता तो या तो ये नरसंहार होता ही नहीं या फिर इसे जल्दी कंट्रोल किया जा सकता था। लेकिन फ्रांस महज खड़े होकर देखता रहा और उसने इस नरसंहार को होने दिया। इसी बात को आधार बनाकर अभी इमैनुअल मैक्रोन ने माफी मांगी है ताकि रवांडा के साथ फ्रांस के संबंधों को एक बार फिर से बेहतर किया जा सके। इसके पहले कि हम रवांडा के इस जीनोसाइड के बारे में और विस्तार से समझें, आप दो महत्वपूर्ण बातों को समझिए। एक तो रवांडा की ज्योग्राफिकल कंडीशन क्या है और दूसरा उसका कॉम्पोजिशन क्या है वहां की पॉपुलेशन का, तब आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाएंगे। बिफोर दैट यहां पर देखिए, ये है अफ्रीका और अफ्रीका में यहां पर आपको दिख रहा है रवांडा।
रवांडा की लोकेशन अफ्रीका में लार्जली आपने देख ली है। आप इसे थोड़ा और लार्जर पिक्चर में देखिए, यहाँ पर आपको दिख रहा है रवांडा, ठीक है। इसके साउथ में आप बुरुंडी को देख सकते हैं। थोड़ी सी और डिटेल्स हमें रवांडा के बारे में देखनी होंगी। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है जिसकी कैपिटल है किगाली। अब जो दूसरी बहुत ही महत्वपूर्ण बात है उस पर हम आएंगे। बिफोर that, जो रवांडा है वो आपको रवांडा के नॉर्थ में दिखेगा युगांडा, ईस्ट में तंजानिया, साउथ में बुरुंडी और वेस्ट में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। तो ये तो आपने देख लिया। यहां पर लेक कीवू भी है, ठीक है। कॉम्पोजिशन की बात करें तो वहां पर दो मेजर एथनिक ग्रुप हैं। पहले ग्रुप का नाम है हुतू और दूसरे ग्रुप का नाम है तुत्सी। जो हुतू हैं वो मेजॉरिटी में हैं और जो तुत्सी हैं वो माइनॉरिटी में हैं। आप इस पिक्चर में समझने का प्रयास करिए, ज्यादा आसानी होगी। देखिए, ये हुतू हैं और ये तुत्सी। एक ग्रुप और है त्वा, लेकिन इनका कॉम्पोजिशन काफी कम है। आप इस बात को बहुत अच्छे से याद रखिएगा, तभी आप इस पूरे मुद्दे को समझ पाएंगे। जो हुतू हैं वो मेजॉरिटी में हैं, यानी कि इनकी आबादी लगभग 85% है, जबकि जो तुत्सी हैं वो माइनॉरिटी में हैं, इनकी आबादी महज 14% है। त्वा सिर्फ 1% है। तो जो कॉन्फ्लिक्ट मेजरली होता है वो हुतू और तुत्सी के बीच में होता है। चूंकि मेजॉरिटी में हुतू हैं तो जब भी कॉन्फ्लिक्ट होगा तो डोमिनेट कौन करेगा? हुतू डोमिनेट करेंगे। इतनी बात आप अपने दिमाग में जरूर से बिठा लीजिए। अब आप पूरे मुद्दे को समझिए, आसानी होगी। देखिए, जो रवांडन जिनोसाइड है इसे जिनोसाइड अगेंस्ट तुत्सी भी कहा जाता है। समझ रहे होंगे ना क्यों? क्योंकि तुत्सी माइनॉरिटी में है। दूसरी बात, इस पूरे जिनोसाइड में तुत्सी कम्युनिटी के बहुत सारे लोगों को जान से मार दिया गया। इस पूरे जिनोसाइड को लीड किया जा रहा था जो हुतू मेजोरिटी गवर्नमेंट है उनके मेंबर्स और उनके सपोर्टर्स के द्वारा। कितने लोग मारे गए इस जिनोसाइड में? संभावना ये जताई जाती है कि इस पूरे जिनोसाइड में लगभग 8 लाख से 10 लाख लोगों की जान गई थी। ये जिनोसाइड 100 दिनों तक चला था, इसीलिए कई बार इसे 100 डे जिनोसाइड के नाम से भी पुकारा जाता है। जिनोसाइड 7 अप्रैल को शुरू होकर मिड जुलाई के 1994 तक चला था। देखिए, ये जो पूरा जिनोसाइड हुआ था इसमें मरने वालों की संख्या आपको 8 से 10 लाख बताई जा रही है, लेकिन अगर आप कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे तो उस समय रवांडा की ओवरऑल पॉपुलेशन महज 1 करोड़ थी। इस लिहाज से मरने वाले जो लोग थे वो रवांडा की पॉपुलेशन का 10% थे। किसी भी कंट्री के 10% लोग किसी जेनोसाइड में मार दिए जाएं तो डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा नरसंहार कहा जा सकता है। अब इसके रीजंस क्या थे, आखिर ये नरसंहार हुआ क्यों? देखिए, पहले तो बैकग्राउंड आप समझेंगे तो आपको क्लियर होगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब होता है उसके बाद लीग ऑफ नेशंस बनाया गया। लीग ऑफ नेशंस ने जो हारे हुए देश थे उनको किसी न किसी यूरोपियन पावर को सौंप दिया।
हुआ ये कि जो रवांडा था वो मिल गया बेल्जियम को। बेल्जियम ने जब रवांडा को रूल करना शुरू किया तो उन्होंने पूरी कोशिश की जो माइनॉरिटी में तुत्सीज हैं उनको सरकार में रखा जाए, उनको फेवर किया जाए, क्योंकि अगर वो माइनॉरिटी तुत्सी को फेवर करेंगे तो जो हुतू मेजोरिटी के लोग हैं वो कट जाएंगे तुत्सीज से, एक डिवीजन क्रिएट होगा। अंग्रेजों ने बिल्कुल यही पॉलिसी इंडिया में अपनाई थी लेटर टाइम में। उन्होंने जो मुस्लिम्स थे उनको सपोर्ट करना शुरू किया था ताकि वो हिंदूज को मुस्लिम से डिवाइड कर सकें। सेम पॉलिसी जो बेल्जियम था वो यहाँ तुत्सीज और हुतूज के बीच में प्ले कर रहा था। वो माइनॉरिटी तुत्सीज को सपोर्ट कर रहे थे और उनको ज्यादा पावर शेयर दे रहे थे। इससे हुआ क्या, तुत्सीज और हुतूज दोनों अलग होते चले गए। लेटर ऑन देखिए, जब हुतूज और तुत्सीज के बीच में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता है तो ये लिगेसी आगे बढ़ती चली जाती है, तब भी जब रवांडा को आजादी मिल जाती है। 1959 में एक हुतू रिवॉल्यूशन हुआ। इस रिवॉल्यूशन में जो हुतू कम्युनिटी के लोग थे उन्होंने अपने आप को असर्ट करने की कोशिश की और कई सारे तुत्सी एथनिक ग्रुप के लोगों को देश छोड़कर भागना पड़ा। उन्नीस सौ बासठ में रवांडा को आजादी मिल गई, लेकिन आजादी मिलने के बाद भी ये कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा। तो इस नरसंहार का इमीडिएट कॉज क्या था जब ये 1994 में 6 अप्रैल को शुरू होता है? तो देखिए, होता यह है कि हुतू कम्युनिटी के एक बहुत ही पॉपुलर लीडर जो उस समय वहां के प्राइम मिनिस्टर भी थे, हैब्यारिमाना, वो एक विजिट से वापस लौट रहे थे। जैसे ही वो कैपिटल किगाली के पास पहुंचते हैं, एक सरफेस टू एयर मिसाइल से अटैक किया जाता है उनके प्लेन के ऊपर। प्लेन क्रैश हो जाता है जिसमें हैब्यारिमाना की मौत हो जाती है। इन्हें आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं वहां के प्राइम मिनिस्टर। इन्हें हुतू कम्युनिटी के लोग काफी पसंद करते थे और इनके मरने के बाद पहला जो आरोप लगा वो तुत्सी कम्युनिटी के लोगों को लगा कि उन्होंने ही प्राइम मिनिस्टर को मारा है, जबकि उन्होंने इससे साफ इनकार किया। थियरीज ये कहती हैं कि कोई भी हो सकता है, या तो तुत्सी कम्युनिटी के लोगों ने अटैक किया होगा या हुतू कम्युनिटी में भी जो प्राइम मिनिस्टर थे उनके कई सारे दुश्मन थे, वो भी ऐसा कर सकते थे। That was not clear. लेकिन हाँ, जीनोसाइड स्टार्ट हो गया और बहुत सारे लोगों ने अपनी जान गंवा दी। इसमें फ्रेंच कनेक्शन क्या है, फ्रांस माफी क्यों मांग रहा है? देखिए, जब ये पूरा नरसंहार हुआ तो वो ऐसा समय था जब फ्रांस के बहुत ही अच्छे डिप्लोमेटिक रिलेशंस हुआ करते थे हुतू डोमिनेटेड गवर्नमेंट में, जो भी रवांडा में रूल कर रही थी। 1994 में जब सिविल वॉर शुरू हुआ था, जहां एक ओर हुतूस थे और दूसरी ओर तुत्सी ग्रुप था जो कॉन्फ्लिक्ट कर रहा था, तो फ्रांस ने तब तक इंटरवीन नहीं किया था जब तक उन्हें ऐसा नहीं लगने लगा कि हुतूस हार जाएंगे। मतलब उनका पूरा ऑब्जेक्टिव यह था कि हुतूस को हमें सिक्योर रखना है वहां गवर्नमेंट में। पूरे नरसंहार के बाद भी फ्रांस ने कई सारे ऐसे लोग जिन्होंने इस पूरे जिनोसाइड को प्लॉट किया था उनको संरक्षण दिया और अपने यहां असाइलम भी दिया।
कई सारे लोग फ्रांस को ब्लेम करते हैं कि उन्हें पता था कि जिनोसाइड होने वाला है और वो चाहते तो इसे रोक सकते थे, बट उन्होंने इसे रोका नहीं। इस बात की जिम्मेदारी अब फ्रांस ले रहा है और माफी मांग रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट आर्टिकल लॉवरे म्यूजियम के बारे में है। बहुत अनयूजुअल है कि यूपीएससी इस पे प्रश्न पूछे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए जरूरी है क्योंकि फॉर द फर्स्ट टाइम वहां पर एक महिला को प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, लॉरेंस डी स्कार्स को। ये दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम है जो कि पेरिस में है। ये सबसे ज्यादा विजिट किया जाने वाला म्यूजियम भी है दुनिया का। मोनालिसा की पेंटिंग, जिसे आपने कई दफा जरूर देखा होगा इंटरनेट पर, वो आपको यहीं पर मिलेगी। तो आर्ट लवर्स कई सारे कारणों से यहाँ पर विजिट करना पसंद करते हैं।
हमारा अगला आर्टिकल है ऑपरेशन तीमान के बारे में। अब कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो इससे हमें पता लगानी है। रिसेंटली जो एक सबमरीन है इंडोनेशिया की, के आर आई नांगला, ये सबमरीन खो जाती है। इसमें तिरपन लोग थे और ये सबमरीन जो है वो गायब हो जाती है। अब जब ये गायब होती है तो India as a friendly gesture अपना एक डी एस आर वी, अब ये डी एस आर वी क्या है? ये है डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू व्हीकल। मतलब अगर सबमरीन अंदर जाके डूब गई है तो उसको रेस्क्यू करने का, निकालने का काम ये व्हीकल कर सकता है। तो India as a friendly gesture D S R V भेजता है। डी एस आर वी को जब भेजता है तो ये तीमान जो ऑपरेशन है, तीमान का मतलब होता है फ्रेंड, जो इंडोनेशिया की भाषा है जिसको भाषा ही कहते हैं, उसमें तीमान मतलब होता है फ्रेंड। तो as a friendly gesture India ने डी एस आर वी भेजा था। तो यहाँ से अब डी एस आर वी पे सवाल बनना वाजिब है, डी एस आर वी पे सवाल बन सकते हैं। सबसे पहले चीज़ तो आप देखें कि डी एस आर वी में सोनार भी है और साथ में इसको आप रिमोटली ऑपरेट कर सकते हैं, मतलब बहुत दूर से आप बैठे-बैठे इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। इसी वजह से चाहे हवा में हो, रोड में हो, समुंदर पे हो, कहीं से भी आप इस चीज़ को ऑपरेट करके चला सकते हैं। दूर दूर की लोकेशन तक आप इस चीज़ को चला के सबमरीन्स को रेस्क्यू कर सकते हैं। हमारा अगला आर्टिकल है इंडिया एच टू अलायंस के बारे में। इंडिया के पास अपॉर्चुनिटी है कि वो हाइड्रोजन Economy के तौर पे डेवलप कर पाए। इसी वजह से बहुत सारी इंडस्ट्री साथ में मिलकर आई हैं और अब कमर्शियल टेक्नोलॉजीज लेके आ रही हैं हाइड्रोजन को लेके, जिसको आप इंडिया एच टू अलायंस के नाम से जानते हैं। इंपॉर्टेंट यहाँ पर दो इंडस्ट्रीज का नाम है, एक चार्ट इंडस्ट्री, दूसरी रिलायंस इंडस्ट्रीज। ये दोनों मिलके इसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर in lines of national policy देखें तो नेशनल हाइड्रोजन पॉलिसी जो ट्वेंटी थर्टी है उसमें भी कहीं ना कहीं उसकी डेवलपमेंट पे एक रोड मैप में ये फायदा देगा जो हमने ट्वेंटी थर्टी के लिए टारगेट्स रखे। इसके अलावा नेशनल हाइड्रोजन टास्क फोर्स बनाई जा रही है जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के फॉर्मेट में तैयार की जाएगी। आप इसके अलावा भी देखें तो एक फंड तैयार करा जा रहा है, नेशनल हाइड्रोजन फंड, जिसमें डेवलपमेंट करा जाएगा हाइड्रोजन लिंकेज को, कैसे कैपेसिटीज डेवलप करनी है, प्रोडक्शन कैसे होगा, स्टोरेज कैसे होगा, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, और भी जो भी उससे रिलेटेड चीज़ें हैं, फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड लिंकेजेस, उनको डेवलप करने के लिए फंड यूज़ करा जाएगा।
हाइड्रोजन Economy और सप्लाई चेन में पर्टिकुलरली इंडिया फोकस करने वाली है ब्लू और ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन और स्टोरेज पे। और इनका यूज कहाँ करा जाएगा? स्टील रिफाइनरी है, स्टील है, रिफाइनरी, फर्टिलाइजर्स, सीमेंट्स, ये अलग अलग इंडस्ट्रीज में हाइड्रोजन का किस तरीके से यूज हो सकता है, इस पर भी बात करी जाएगी। हाइड्रोजन पावर्ड फ्यूल सेल, जिनके बारे में हमने करंट अफेयर में पढ़ा था कि जर्मनी ने एक फ्यूल सेल से, हाइड्रोजन पावर्ड फ्यूल सेल से एक ट्रेन चलाई, और इसी तरीके से हम हैवी ड्यूटी ट्रांसपोर्ट में भी हाइड्रोजन का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ज़रूरत क्या पड़ेगी कि हम उसको प्रॉपरली स्टोर कर पाएँ, प्रेशराइज फॉर्म में या फिर लिक्विड फॉर्म में, उसको हमें रोबस्ट स्टैंडर्ड्स बनाने होंगे स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन के। इसके लिए भी काम करने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर आप देखें तो जो अलायंस बनाया गया है ये पीपीपी मॉडल पे है, मतलब प्राइवेट सेक्टर भी आएगा, गवर्नमेंट भी आने वाली है और साथ में पब्लिक भी इससे जुड़ने वाली है। ये सारी चीज़ें मिलके कंबाइन तरीके से हाइड्रोजन Economy को डेवलप करेंगे इंडिया में। ओवरऑल अगर बात समझी जाए इसके बारे में तो इससे जो प्रोडक्शन कॉस्ट है हाइड्रोजन का वो कम हो जाएगा। कार्बन एमिशन जो होता है, आप फोसिल फ्यूल्स बर्न करते हैं या दूसरे जो भी हाइड्रोकार्बन बेस्ड फ्यूल हैं उनको बर्न करने से कार्बन एमिशन होता है। लेकिन जब हाइड्रोजन को बर्न करा जाता है तो सीधे तौर पे आपको समझ में आ रहा है रिएक्शन से कि वाटर एज अ आउटपुट निकलता है, तो वाटर एमिट होगा in the atmosphere rather than carbon, carbon dioxide, carbon emissions कम होंगे। और ये चीज़ फर्दर पुश देगी हमारे जो नेशनल रिन्यूएबल एनर्जी है उसको भी कॉम्प्लीमेंट करेगी। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, इसके साथ में अगर हाइड्रोजन सेल्स से हम हैवी ड्यूटी व्हीकल्स चला पाएंगे तो वो भी काफ़ी फ्यूल एफिशिएंट रहने वाला है और Environment फ्रेंडली रहने वाला है। तो बैटरी टेक्नोलॉजी और हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी दोनों यूज़ कर सकते हैं।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.